ये है पीलीभीत का नौज़ीलिया नकाटा गांव, जहां हजारों की आबादी है और इस आबादी की समस्या सिर्फ एक है, बेहतर जिंदगी।
जब शादी हो जाता है तब कह रहे आठ हज़ार देंगे तुम्हें, बारह हज़ार तो खुद खा लेते।
नागरिकता बोला जे देंगे देंगे, कब देंगे क्या पता।
हम लोग बीड़ी बना के अपना पेट पालते हैं तो फिर कैसे पाल पाएंगे बच्चों को, कैसे पढ़ा पाएंगे आगे तक।
स्कूल में पढ़ाई वढ़ाई भी नहीं होती है अच्छे से, सरकारी सर भी नहीं है।
नमस्कार, मैं नेहा तिवारी। इस वक्त हमें पीलीभीत के नौज़ीलिया नकाटा में, जो नेपाल के बाद भारत के उत्तर प्रदेश का पीलीभीत की तरफ से पहला गांव है। सन साठ में जब बंटवारा हुआ था तो किस तरह से आप लोग यहाँ पर आए, क्या-क्या समस्या आई, कितनी सरकार से किस तरह की मदद मिली आपको?
मैम उस टाइम तो कांग्रेस का सरकार था, हम लोग तो तब पैदा भी नहीं हुए जब यहाँ पे लाए गए। हमारे बाप दा, बाप भी नहीं पैदा हुए थे उस समय, दादाजी लोग आए थे, नाना नानी उस टाइम आए थे। तो हमारा, हमने सुनने में आया कि हमारा उस टाइम जैसे बहुत अत्याचार हुआ हम लोगों का, हिंदू के ऊपर बहुत अत्याचार हुआ, जो मुसलमान लोग हैं उनने अत्याचार किया बहुत। और जैसे गदर एक फिल्म है ना, उस टाइप में जो घटना दिखाया गया था उसी टाइप का घटना हमारे साथ हुआ है हकीकत में एकदम।
शिक्षा, चिकित्सा और नागरिकता, इनकी मांग सिर्फ इतनी ही है। इस मांग की आस में सालों बीत गए, लेकिन सफलता कब मिलेगी नहीं पता।
यहाँ का स्वास्थ्य केंद्र तो बंद है, क्या समस्या होती है, कब से, क्या ऐसी है?
तो मैं इस स्वास्थ्य केंद्र के विषय में ये बताना चाहूँगा कि यहाँ समय से डॉक्टर नहीं आते हैं और ताकि बहुत पहले ये हॉस्पिटल बना है, अभी भी हमें कोई सुविधा नहीं मिला है। जैसे हमारे, हमारे हिसाब से हमारा उत्तराखंड बहुत दूर पड़ जाता है, इधर टांग पूरनपुर भी हमारे लिए लंबा सफ़र पड़ जाता है। तो अगर किसी का अगर डिलीवरी हो, कोई भी अगर तगड़ा एक्सीडेंट हो, तो हमारे टाइम से ये डॉक्टर नहीं मिलते हमें। अब तो हमारे लिए तो मौत ही होगा।
हमारा यहाँ कम से कम साठ हज़ार से भी ज़्यादा आबादी है। हमारा यहाँ जो महिला मतलब गर्भवती जो होते हैं, महिला को जो पीड़ा आते हैं, एम्बुलेंस आते आते यहाँ से 40 किलोमीटर दूर है हमारा ये जो पूरनपुर, यहाँ से ये 40 किलोमीटर तय करके वहाँ जाके डिलीवरी होता है। कितनी शर्म की बात है ये, बीजेपी सरकार होते हुए भी ये बहुत शर्म की बात है। वोट जो बनता है हमारा केवल है, हमारा बच्चों का वोट नहीं है। जो 18 साल से ऊपर हो रहा है, 24, 25, 30 साल तक, उनका कोई वोट नहीं हो रहा है। हमारा वोट बनने में क्या बोलता है वो लोग, वोट बनने बोला कि नागरिकता लाओ। अरे बताइए इस देश में किसका नागरिकता है? अगर उनका है तो हमारा है, ठीक है। हम ये जो पाकिस्तान है, जो बांग्लादेश है, बांग्लादेश, श्रीलंका, ये पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ये कोई अलग नहीं है, ये सब भारत का पेट से निकला हुआ है। ये कॉलेज है, सुनिए मैडम, एक कॉलेज है हमारा, वो इंटर कॉलेज। कितनी शर्म की बात है, वो अभिभावक संघ हम लोग चलाते हैं उस इंटर कॉलेज को।
सरकारी स्कूल है फिर भी सरकारी
सरकारी स्कूल नहीं, इंटर कॉलेज, सरकारी इंटर कॉलेज, राजकीय इंटर कॉलेज है हमारा यहाँ, तो उसमें टीचर नहीं है, केवल एक बाबूजी है। सात कॉलेज का एक मालिक जो होता है प्रिंसिपल, वो कभी आता है कभी नहीं आता है।
जी मेरा वोट ऐसे है कि मतलब कई बार मैंने फॉर्म भरा है लेकिन आया नहीं रहा है वोट के, मतलब बहुत सारे एप्लीकेशन की भी है लेकिन आए नहीं है वोट। लेकिन हम फिर भी कोशिश कर रहे हैं लेकिन कोई फ़ायदा नहीं
क्यों का क्या कुछ इसका कारण पता चला क्यों नहीं आ रहा?
इसका कोई कारण नागरिकता मांग रहा है, कोई भी कुछ मांग रहा है ना, तो उसी कागज़ के मतलब ऐसे कि मेरे पास नागरिकता नहीं है, कह रहे नागरिकता नहीं है, लेकिन ऐसे भी मतलब आ नहीं रहा वोट।
अच्छा, लगभग कितने लोग होंगे इस गांव में जो मतलब वोट देने लायक हो गए लेकिन अभी तक वोट?
बहुत है, बहुत है, अभी तक मतलब किसी का तो बना ही नहीं। जैसे कि मेरा उम्र का जितना भी है वो तो उसका बना ही नहीं, खाली एक ही बार वोट बना, फिर भी प्रधानी का जितना भी है जिला पंचायत का वो बस कुछ भी नहीं बना।
हम लोग कर बांग्लादेश से पूर्व पाकिस्तान से आए हुए हैं, वहाँ से हम लोगों को सब कुछ मिला है कागज़ वगैरह, लेकिन उस कागज़ का कोई मान्यता नहीं है। यहाँ पे नागरिकता के आधार पर सब कुछ बोला जा रहा है। हम डाउट फैमिली के लड़के हैं, फिर भी हमारे कोई मान्यता नहीं है यहाँ पे।
भाई कोई चेंज नहीं हुआ है यहाँ पर, कोई चेंज, जैसे थी वैसी। एक स्कूल ही बना बस। और स्कूल में टीचर, सुनिए, स्कूल में सरकारी टीचर होता उसका कुछ डर रहता। प्राइवेट तीन हज़ार रुपया का टीचर है, कौन रहा, कभी आता सूरत दिखाने, कभी सिग्नेचर करा के चला जाता, कभी अपना मोबाइल में बात करता। यही तो होता है टीचर लोगों का। कोई बच्चे को शिक्षा थोड़ी मिलती है, कुछ नहीं मिलती है। नागरिकता बोला जे देंगे देंगे, कब देंगे क्या पता, मिला तो नहीं।
आप लोग की तो नागरिकता होगी ना?
हमारी बाने धो गया, बहा गया, नागरिकता है नहीं, कारण नागरिक किसी
बनाया ही नहीं, किसी का नहीं
दिया ही नहीं हमें,
यहाँ कोई किसी का है ही नहीं।
अच्छा, मतलब है ही नहीं शुरुआत से ही।
ना, यहाँ कोई
खाली तसल्ली है, बेटी दे देंगे दे देंगे, हाँ, होगा होगा, हो जाएगा, देखा जाएगा, यही बात है।
भर दिया लेकिन
कहेगा होगा, देखा जाएगा, कोशिश कर रहा है, यही है आश्वासन बक्का वाक्य है, और कुछ नहीं।
यहाँ पे शादी का क्या है? यहाँ की लड़कियों की शादी कहाँ होती है?
घर में ही होती घर में ही होती है शादी।
घर में ही होते हैं।
यहाँ सब शादी को कोई व्यवस्था है ही नहीं। जब बारात घर है, बारात घर भी नहीं है।
और बारात कहाँ से आती है? इसी गांव में शादी होती है?
गांव में अपने घर में ही होती है शादी, जितना भी जगह हो थोड़ा सा उसी में हो जाता है।
नहीं, जैसे रिश्ता बाहर बाहर से, जैसे हाँ, जैसे जैसे रुद्रपुर हुआ, शक्तिपारा हुआ, बहुत बहुत जगह से, हाँ, हाँ, बहुत दूर दूर से आते हैं बारात, लेकिन अपने घर में
बाहर से आते हैं। हमारे बच्चों के लिए सरकार से कुछ भी तो देना चाहिए, सही लोग नहीं मिलता हमें कुछ।
कोई सहयोग नहीं मिलता है।
सर पहले कहते कि बीस हजार आएंगे शादी करवाओ, फिर तो दे रहा है आठ हजार रुपये दे रहा है।
सब तो
बीस हजार का सब कुछ बना हुआ है। जैसे जिस दिन शादी हो जाए लड़का का फोटो लड़की का फोटो भी आता है। जब शादी हो जाता है तब कह रहे आठ हजार देंगे तुम्हें, बारह हजार तो खुद खा लेते।
आते हैं गरीबों के नाम पे बीस हज़ार रुपये आया है लड़की के नाम पे, लेकिन आता कहाँ है, आते से पहले खा लिया।
यहाँ के नागरिक है, फिर भी आपकी नागरिकता पे बार बार सवाल उठाया जाता है, ये कितनी परेशानी?
बहुत ही परेशानी है, क्योंकि वैसे भी इधर का कोई वो नहीं है, सुविधा नहीं है, कोई आने जाने का कोई सुविधा नहीं है। बच्चे का अगर बाहर भेजेंगे उसका कोई सुविधा नहीं है, बारह तक पढ़ाएंगे फिर आगे कैसे पढ़ाएंगे उसका कोई सुविधा नहीं है, कोई मतलब पढ़ाई का कोई सुविधा भी नहीं है बस। हाँ, बच्चे का वो इलेक्शन का वोट भी नहीं बना, बनाने दे रहा है, आज नहीं बनेगा कल बनेगा।
बच्चों का बच्चों का वोट बनाने दे रहे हैं, वो भी नहीं बन रहा है। कराई तुम पूर्व जमाने के स्थायी लाओ भाई, आप जो हम नए जमाने वो हमारे कोई है ही नहीं, तो इसलिए हमारे बच्चों का वोट नहीं बनेगा। बस भाव में सब बह गया, तो अब हमारे इन बच्चों का क्या नहीं बनेगा वोट?
हम तो अपना जान बचा ले वही बहुत है, जान बच गए वही बहुत है।
हाँ, ऐसा हाल था हमारा।
ऐसा हाल था हम लोग का, बाढ़ तो बाहर ले गया था फिर वो।
यही स्कूल में इतना इतना पानी था, घर में भी इतना इतना पानी था, खाना तक हमने नहीं खाया, बाहर से आया था खाना।
तो जैसे कि प्राइवेट टीचर हम रखते हैं तो उनके लिए फीस हमें ज़्यादा देना पड़ता है, तो फिर हम लोग बीड़ी बना के अपना पेट पालते हैं, तो फिर कैसे पाल पाएंगे बच्चों को, कैसे पढ़ा पाएंगे आगे तक।
कितने तक की पढ़ाई आप यहाँ पर करते हैं?
इंटर तक की पढ़ाई यहाँ पे होती है।
उसके बाद?
उसके बाद अगर पढ़ाई करना हो तो फिर बहुत दूर जाना पड़ता है, जैसे पीलीभीत उधर जाना पड़ता है पढ़ाई करने के लिए, यहाँ पे नहीं होता है। हम चाहते हैं हम अधिकारी बने और इस गांव में आके कुछ नया बेहतर करें, पर क्या करें, यहाँ पे ट्वेल्थ क्लास तक की पढ़ाई होती है और आगे की पढ़ाई होती नहीं है। हम ना कर पढ़ पाए, पर जो आने वाले पीढ़ी हैं वो उनके लिए अच्छा हो, वो लोग पढ़ाई कर पाए, सुविधा हो उनके लिए, बस इतना ही चाहते हैं।
कौन से क्लास में हो आप?
टेंथ में।
नाइन्थ में।
आगे कुछ बनने का सोचा है?
हाँ, पुलिस बनने का सोचा है।
आपने?
मैंने भी।
अच्छा, अभी मैंने कुछ देर पहले कुछ और लड़कियों से बात की, वो भी पुलिस बनने का सोच रही। आने वाली पीढ़ी भी शायद कुछ बनने का सोचेगी, तो आप ऐसा कोई कदम कब उठाओगे जब आप बाहर निकलोगे?
सुविधा ही नहीं है तो कैसे उठाए कदम। स्कूल में पढ़ाई वढ़ाई भी नहीं होती है अच्छे से, सरकारी सर भी नहीं है, डिसिप्लिन भी नहीं है कोई।
मेरा नाम है रमेश मंडल। बाकी यहाँ मैं बहत्तर साल में आए थे, बांग्लादेश से आए थे, लेकिन वोट जब आते ना हर आदमी रोते, अरे मोदी जी इतना अच्छा आदमी हो, मैं एक वोट नहीं दे पा रहे। और हमारा अनुरोध यही है जो बंगाली समुदाय को सिटीजन दे दे, हमारा सब समस्या काट जाएगा। यही हमारा अनुरोध, और कुछ नहीं है।
जनपद पीलीभीत में शारदा पार का जो क्षेत्र है उसमें है काफ़ी संख्या में कई गांवों में है विस्थापित परिवारों को, बंगाली समुदाय के परिवारों को बसाया गया था और लगातार इनके बीच में जाके कई विकास के कार्यों के लिए हमारे द्वारा पहल करी जाती है। इसमें कुछ परिवार ऐसे हैं जिनके पास उस समय के मूल प्रपत्र मौजूद हैं, उनके पास नागरिकता के भी प्रपत्र हैं और अन्य भी प्रपत्र, क्योंकि उस समय जब बंटवारा हुआ था उस समय है जो कमीशन बनाया गया था उस कमीशन के द्वारा जो प्रपत्र जारी करे गए थे वो मौजूद हैं, जिसके आधार पर उनको हो सभी सरकारी सुविधाएं मिल रही हैं। परंतु कुछ ऐसे परिवार भी हैं वहाँ पे है जो इस बात को स्थापित नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि उनके पास किसी भी तरह के प्रपत्र मौजूद नहीं है। वो बंगाल के क्षेत्र से हैं या वो जो विभाजित होकर अब बांग्लादेश हो गया उस क्षेत्र से हैं, इस बात की पुष्टि अभी नहीं हो पा रही है। उनके सेंसस कराया गया था, उनका पूरा आकलन कराया गया था कि कितने इस तरह के परिवार हैं और इनका सेंसस कराते हुए सरकार के द्वारा एक कमीशन, एक समिति बनाई गई थी। उस समिति के माध्यम से रिपोर्ट पिछले साल ही भेजी गई है, जिससे इसके ऊपर भी जल्द ही निर्णय हो पाएगा और उन लोगों को भी जो सुविधाएं नहीं मिल पा रही हैं वो भी मिल पाएंगी। शिक्षा के क्षेत्र में भी वहाँ पे लगातार प्रयास करा जा रहा है। स्कूल्स एंड कॉलेजेस में खासकर प्रयास करके जो हमारे बंगाली बोलने वाले टीचर्स हैं, पिछले वर्ष एक अभियान चला के उस तरह के टीचर्स को खासकर उन्हीं क्षेत्र में संबद्ध करा गया था, जिससे वो लोग अपनी भाषा में भी ज्ञान अर्जित कर सकें। वहाँ पे एक और कॉलेज का भी नया प्रस्ताव भेजा गया है एंड जो वहाँ पे मौजूदा कॉलेज है उसमें भी अन्य कॉलेजेस से हम लोग संबद्ध करके अभी शिक्षकों को लगा रखा है, क्योंकि वहाँ पे कुछ रिक्तियाँ हो गई थी, तो उन रिक्तियों के लिए अभी अस्थायी व्यवस्था के रूप में संबद्ध करके टीचर्स पढ़ा रहे हैं और जल्द ही हमें अन्य रेगुलर अध्यापक मिल जाएंगे, जिससे वो परेशानी भी हम लोग देख पाएंगे।
अगर आप हमारी ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक ज़रूर करें। अगर इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। देखते रहें और करते रहें Baten UP Ki. नमस्कार।